आप हाई प्रेंड आज आप लोगों के लिए के तिनों के लिए चौकलेट वैक्स लेकर आई हूँ बहुत अच्छा है बहुत तिकाओ है और बहुत अच्छा है यह देखिए बिल्कुल ही अभी सिल पैक है अब आप लोगों के सामने खोल के दिखाऊँगी और यह बड़ा चाह भी हमारे हाथ खराब हो चुके हैं यह देखिए दूप में निकलने से अभी यह देखना बहुत ही अच्छा हो जाएगा हाथ हमारे अगर्मियो में हमें आपके जरुत पड़ती देखिये पूरे हार ताले हो चुके हैं इसके उजे से मैं वैक्स करना ही पढ़ रहा है औ एक आपको यह wax heater चीये और honey wax चीये और कोई साब भी आपके पास powder हो वो चीये और उसके बार wax की पटीयां चीये अभी मैं आपको करके दिखाऊंगे इसके बार में और यह रखे और यह में खूल करें से पहले लोगों को कहाँगी अधीग है निप्रकों निफ खूल कर आप दिखा हूंगी यह ई देखिए चॉकलेट का वैक्स है बहुत ही अच्छा है यह वैला चॉकलेट यह निफ टेखिए और बहुत अच्छा है चॉकलेट रहा मे उसमें आपकों इक ही चम्मच हमें निकालना है यह हमने निकाल लिया है आफ इसके बार ने यह चॉंचलनल शुछा लेडिया है बहुत अच्चा जरूर बो MY चैश घ्ञा अब है निकालना लिया है यह मैंने भूलत आफ तकि निकालना हा गघ्रिया कोमने चोपरे में लेक cations सब तक गरम को तक होगा इसका भी ऄे हजघ यह पहन के रहते हो इसके बाहरे हो पूल लेना है और उसके बाद आपको थोड़ा भी हाँडा लगा लेना क्या है यह मने थो अच्छे से लिए चर के भी हो जार्ष चैLet अब मैं इसको क्या करूंगे आपको वैक्स नीचे की सैट को आपको करना है यह देखिए बहुत ही अच्छा वैक्स है और बहुत आराम से हो जाएगा आपका और बिल्कुल फास्ट भी होता है इसको आपको नीचे की सैट को दबाना है टाइट करके है और अंगलियों से इसको आपको एसे भी कर लेना है और एक जटके में आपको खीच लेना यह देखिए और इसी तरफ आपको पूरे ही हातों में कर लेना है पूरे हाथों में आपको ऐसी ही लगा लेना है यह देखिए अब युम्हें इसको उपर भी साइट से कर ले रही हूँ कि जहां पर आपका वैक्स लग रहा है इसको आपको अच्छे कर लेना है और फिर उसके बाद हात को आपको बूव लेना है उसके बाद इसको ऐसे यह जान दीजी कि जहां आपका बालो का रुख होगा आप उसी शैट को वैक्स को कर सकते हो आपको आदा फोल्ड कर लेना है अब मैं इसको इसके बाद अंग्लियों में कर ले रही हूँ यहां पर आपने अंग्लियों में भी पहना इसको भी आप निकाल लेगी यह निकाल लिया है यह देखिए अब हमारा एक आपका वैक्स हो गया है आप जैसे आपको यहां लग रहा है तो इसमें भी आप लगा सकते हो और जहां पर भी आपका थोड़ा भी वैक्स लग रहा है उसको भी आप इसी से हटाईए और इसमें लगाना आप नहीं होना यह विल्कुल काला हो जाता है इसमें लगाना ही पड़ता है इसको ऐसे करके पोनी को हतेली से दबाल लेजिए और उसके बाद इसको ऐसे खिलीजिए यह हमारा एक हाथ कंप्लीट हो गया है अब यह मैं दूसरे हाथ का हैंड का करके दिखा रहे हो आपको और इसमें भी आपको टेलिगम पोडर लागा देना है अब यह देखिए हम उसमें दूसरे हाथ में ते हम सेम ऐसी ही करेंगे बहुत ही जल्दी फरालेक सुम जाता है अब इस हाथ को ऐसे मोड़ लिए और उसके बार आप लगाई है इस बेदी इस पट्टी को बिल्कुल अच्छे से जब तक यह चिपक ना चाहे जब तक आप इसको खिशते रहना है दबाते इसको उसके बाद एक जट्टे में आपको खिशना है ऐसे नहीं कि दीरे दीजे नगी खिशना है यह देखिए आप इसके बाद आप उसके एक पूपरा ता हिसे बेकर आली आपको खड़ा गी जट्टी और उसके बाद ये कोणी में जरूरी आपको लगाना है इस जगे में और इसको हतेलियों से दबा लेना है और उसके बाद हम अंडियों में भी लगाना है ये हमारा वैक्स हो गया है आप घर बैठे बैठे भी आप अराम से अपना वैक्स कर सकते हो आपको पालर जाने की भी जरूतनी पड़ेगी, जैसे आप लोगों का पालर बहुत ही जादा दूर है, आप घर बैठे भी आप वैक्स कर सकते हो, पांच विन्ट पर आप दोनों ही हाथो को वैक्स अच्छे से कर लोगे, और उसके बाद हमें क्या करना है, जिसे भी हमारा वैक्स हो गया है अच्छे पानी से इनको हाथों को पोच लेंगे और कोई सभी आप इसमें क्रीम लगा सकते हो यह हमारा वीडियो का अप्टम हो गया है झाल